वेलकम बैक टू दो चैनल गईस मैंने बोला था कि एक्सपांशन जॉन्ट के विडियो क्या जाता है और कहां कैसे किया जाता है ओके तो बीडियो के लिए बंगलोज रहे दूसरे वाले चैनल लोगो तो उसको भी सब्सक्राइब करें दिस्क्रिप्शन में लिए बिजनेस रिडियो आपको उसमें मिलते रहेगा सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले देखिए कि यह जो अपना कॉलम है वह बड़ा वाला जो ऐसा कॉलम है यह एक यग वालम है दोनों देखिए सटा हूओ है एकदम कॉलम वहां पर भी देखेंगे आपको तो एकदम जॉइंट है सिर्फ 25 विजफ पर पतीज़वें का गयप है ओके 25 स्थार्माइब देखे वाइड धर्मकोल डाला है ने धर्मकोल आपको कंपलसरी डाल है अगर ऐसा कहीं कंडिशन वहाँ पे आप देखेंगे तो वहाँ पे थोड़ा जादा गयप है क्योंकि आपका expansion joint है वो सीधा जा रहा है तो वो column थोड़ा सा पीछे है देखिए यह column नजदीक है इधर है वो column पीछे है तो वो slab के अंदर cantilever में लेके कर चला जाएगा उपर पर उपर जब आ जाएगा तो मैं दिखाऊंगा आपको expansion joint दिखता कैसे अभी बता दू ground level से maintain कैसे करके चलना है तो यह जब ही आपका देखिए यह building देखेंगे आप तो कितना बड़ा building है इतना बड़ा building है करके जो बहुत बड़ा slab है आपना तो वहाँ पर आपको expansion joint देना कंपल्स हरी है इतना बड़े slab के लिए क्यूं क्यूंकि expansion joint क्यूं दिया जाता है क्यूं यह expansion joint है उसका दूसरा नाम आपको मिल जाएगा control joint ओके यह क्या होता है यह gap होता है ओके वो क्या करता है concrete का जो expansion और contraction होता है बढ़ता है थोड़ा सक्या है contract होता है यह expand होता है उसका जो moment होता है वो moment bear करने के लिए क्रैक वो moment आकर नहीं होगा expansion joint के अंदर तो crack आ जाएगा कहीं भी slab में crack आ सकता है कहीं भी crack आ सकता है तो अपना जो seismic activity रहेगा यह वो ग्राउंड settlement हो यह सारी चीजों से बचाता है अपना building material जो रहता है वो expand और contract होता है तो यह expansion joint आपको देना कहां जरूरी है जहां आपका slab का area वो बड़ा रहे तो वहां पे expansion joint देना चाहिए अगर आपको लाइव देखना है तो आप रोड पर देख सकते हैं ब्रीजेस पर देख सकते हैं वहां पर जो लेन रहता है आप देखेंगो तुम्हें MS का पट्टी लगा हुआ रहता है तो वहां पर गैप रहता है तो गैप कितना रहता है 75 mm का अब आपको दिखा दूँगा बट यहां पर इंपोर्टन क्या है कि expansion joint अगर इंड्यूस हुआ है तो 75 mm gap 100 mm का उसका depth रहेगा तो उसका column भी आएगा देखें जैसे यह सब छोटे-छोटे जितने columns है वह एक दो तीन चार पांच यह तो एक दुछरे फ्लैट का है चार पांच छे साथ तो जितने भी columns भी आएंगे उसको support करने के लिए column भी आना कंपल चरी और आना चीए उसके वाई इसका अलग से सेंटर लाइन आएगा विट रिफ्रेंस तुदा में बिल्डिंग अगर वाज इसको आप सेटिंग नहीं कर पाएंगे एक की फूटिंग में कितना मारा हुआ तो वसी उसी उसी Northwest अकॉलम से आपको टो रिफरेंस चाहिए उससे धो आप expansion joint का column इसी reference से बैठा दीजिए यहां से आप इसको इस सेंटर ले सकते हैं वहां से इसका सेंटर ले सकते हैं ओके तो ऐसे column बैठ जाएगा और इसका क्या क्या रहना चाहिए सेंटर लाइन चाहिए column schedule रहना चाहिए और footing रहना चाहिए कि कैसे changes हुआ है वहांपर expansion joint नहीं है फूटिंग अलग रहागा यहांपर expansion joint अलग रहेगा तो अगर नियौट रहेगा आपका food constellation चैंज सेंटने चैंज होगा अलग से आएगा तो यह सारे चीज़े धियान सेंटर रखना ज्यक्रालत एक्जीक्यूशन कैसे करना है अगर गैप नहीं है तो तर्मकोल आपको डालना ही डालना क्योंकि डिफ्रेंशियेट नहीं होगा अगर कॉलम एक में जॉइंड जाएगा तो लोड जो है वह टोटल लोड जाएगा अधरवाइस डिस्ट्रिबूट रहेगा लोड जाएगा फुटिंग के उपर तो यह सारी चीज़े एक्सपांशन जोन के लिए क्लियर होगा कि कैसे क्यों किया जाता है सिज्मिक एक्टिविटी उसके बाद आपका ग्राउंड शेटलमें यह सब बचाने के लिए क्रैक बचाने के लिए हम लोग एक्सपांशन जो किया जाता है कौन MS पर टी उसके जाता है कि क्या कि जाता है वह मैं आपको वीडियो में आगे प्रोजेक्ट जब हो जाएगा उपर सलाइब आ जाएगा तो हम लोग करें यह तो बता दूंगा आपको ठेंक्यू वाचिंग वीडियो चैनल को सब्सक्राइब किया अभी तक अपनी सब्सक्राइब कीजिए बिजनस इडिटर वीडियो के लिए